हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेक्चर नंबर 14 स्टार्ट कर रहे हैं। लास्ट वाले लेक्चर में हमने dissolution of partnership firm start किया था, जिसमें हमने पढ़ा था dissolution of partnership और dissolution of partnership firm में क्या फ़र्क होता है। उसके बाद हमने क्या सीखा था कि प्रोसीजर क्या रहेगा Dissolution का, जिसमें हमने सबसे पहले क्या बोला, हम एसेट्स को बेच देंगे, उसमें क्या करेंगे, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस पे करेंगे, फिर जो पैसे बचेंगे उससे जो थर्ड पार्टीज है, क्रेडिटर्स, बैंक वैंक जितने भी है उनको सबको पे करेंगे। उसके बाद जो पैसा बचेगा वो पार्टनर्स ले जाएंगे। अगर इसमें हमारा पैसा कम पड़ गया तो जो पार्टनर्स है वो ले आएंगे, जिसका शॉर्टफॉल हो रहा होगा ऑब्वियसली जिसके कैपिटल में शॉर्टफॉल हो रहा है वो लाएगा, और इस तरीके से वो कर रहे थे। और फिर ये तो था प्रोसीजर क्या होगा। और अकाउंटिंग में हमने पढ़ा था, हम सबसे पहले क्या बनाएंगे, realisation account बनाएंगे, उसके बाद पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाएंगे, उसके बाद बैंक अकाउंट या जो कैश अकाउंट होगा वो बनाएंगे। उस तरीके के साथ हमारे जो जितने भी बुक्स है वो सारी क्लोज हो जाएंगे। तो हम क्या करते थे, एसेट्स और लाइबिलिटीज जितने भी हमारी बैलेंस शीट में थे उनको हम ट्रांसफर कर रहे थे, उनको हम ट्रांसफर करते realisation account में, except for the cash, cash cash account में चला जाता था। उसके बाद हम क्या करते थे, पार्टनर का कैपिटल मतलब realisation account से प्रॉफिट और लॉस आ जाएगा वो हम पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट करते थे। वहाँ पर फाइनली हमें निकलता था किस पार्टनर का कितना बैलेंस है बिजनेस में, और अगर सारों का पैसा बिजनेस में है तो डेफिनेटली वो that will be represented by the cash in the business, so that cash will be taken by the partners. इस तरीके से कैश को हम क्रेडिट करते हैं और पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट को डेबिट करते हैं और सारे अकाउंट्स क्लोज हो जाते हैं। ठीक है, तो फिर हमने कुछ ट्रीटमेंट्स पढ़े थे, हमने पढ़ा उस वक्त बोला था कि कुछ स्पेशल आइटम्स होंगे या ट्रांजैक्शन होंगे, उनका हम सीखेंगे कि उनकी अकाउंटिंग एंट्री कैसे करेंगे। बेसिकली हम वही सीखेंगे, Dissolution तो हमें करना है, रियलाइजेशन अकाउंट बनाना, पर कुछ चीजें होंगी, कुछ ट्रांजैक्शंस होंगे, हमें देखना उनकी अकाउंटिंग कैसे होगी। जिसमें हमने कल के लेक्चर में क्या किया था, दो आइटम्स के बारे में हमने डिस्कस किया था। एक था कि रियलाइजेशन एक्सपेंसेस का क्या ट्रीटमेंट रहेगा, कि कभी पार्टनर देता है, कभी पार्टनर बियर करता है, कभी partner on the behalf of the firm करता है, कभी एक पार्टनर दूसरे पार्टनर के बिहाफ पे कर लेता है, कभी हम कैश में करते हैं। इन सब की अकाउंटिंग एंट्री कैसे हो जाएगी। और फिर हमने क्या पढ़ा था गुडविल के बारे में, कि गुडविल अगर बैलेंस शीट में है और साइमल्टेनियसली पैसा आ गया तो क्या एंट्री हो जाएगी, पैसा नहीं आया तो क्या एंट्री हो जाएगी, गुडविल बैलेंस शीट में नहीं है और पैसा आ गया तो क्या एंट्री हो जाएगी, पार्टनर ने ले दी, वो हमने किया था। इसी तरह से आज भी हम कुछ एंट्रीज के बारे में, कुछ ट्रांजेक्शंस के बारे में देखेंगे कि उनकी अकाउंटिंग एंट्री कैसे हो जाएगी। जब हमें सारी चीज़ों के बारे में क्लैरिटी हो जाएगी कि इसका अच्छा ये ट्रीटमेंट होगा, इसका ये ट्रीटमेंट होगा, तो फिर हम पूरा Dissolution कर सकते हैं। तो अभी हम थोड़ा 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 करके जब लास्ट में आएंगे तो हम कंसोलिडेटेड रियलाइजेशन के क्वेश्चंस उठाएंगे। ठीक है, तो मैं आपकी बुक से कर रहा हूँ तो कुछ डिफरेंट नहीं कर रहा हूँ। तो आज हम लेक्चर नंबर 14 स्टार्ट करेंगे। ठीक है, जिस तरह से कल हमने गुडविल के बारे में पढ़ा था और रियलाइजेशन एक्सपेंस के बारे में पढ़ा था, इसी तरीके से आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे treatment of unrecorded assets and liabilities. Unrecorded asset और लायबिलिटी का मतलब क्या है, the assets and liabilities which have not be recorded, मतलब जिनकी हमने जर्नल एंट्री नहीं की है, जिनका हमने अकाउंट नहीं बनाया है, मतलब जो बैलेंस शीट में नहीं आ रहे। कल का एग्जांपल याद करो, आपके पास इधर बैलेंस शीट एक थी, ठीक है, उसमें आपका स्टॉक था, if I am able to recall it, आपके पास फिक्स्ड एसेट थे, आपके पास डेटर थे, आपके पास क्रेडिटर्स थे, आपके पास रिजर्व्स थे, आपके पास कैपिटल अकाउंट थे। This was a balance sheet.
ठीक है, कैपिटल अकाउंट्स थे, ठीक है। अब सपोज आपको पता चल गया, आपको पता चला गया आपके पास जो फिक्स्ड एसेट जो आपने 36,500 के बोले थे, सपोज आपको पता चला कि हमारे पास एक फिक्स्ड एसेट है 2000 का, जो हम भूल गए हैं बैलेंस शीट में लाना, जो हम बैलेंस शीट में लाना भूल गए हैं किसी भी वजह से, that is not recorded, ठीक है। अब हम उसमें नहीं जाएंगे कि हम कैसे भूल गए, हम अकाउंटिंग करना उसका भूल गए थे। अभी वो फिक्स्ड एसेट कितने का है, 2000 का। फिक्स्ड एसेट कितने का है, 2000 का। अब मुझे बता दो, Dissolution के वक्त पता चला कि हमारे पास फिक्स्ड एसेट 2000 का है, फाइन। या ऐसा होगा कि आपने बोला था कि डेटर्स हमारे 21,500 के हैं, बट जब पता चला, फिर पता चला हमारे पास तो और एक डेटर है 2000 का जो हमें पता नहीं था अभी तक, वो भी तो हमारा डेटर है, उससे भी तो पैसे लेने हैं। तो ये कब पता चल रहा है हमें, Dissolution के वक्त पता चल रहा है कि अनरिकॉर्डेड एसेट है या अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी है। या हमने क्रेडिटर सपोज रखे थे उसमें 48,000, एक बंदा आ रहा है उसको भी पता चला कि बिजनेस बंदा, वो बोला यार मेरे भी तो है 5,000 रुपया, unrecorded liability, unrecorded liability, या तो अनरिकॉर्डेड एसेट होगा या तो अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी होगी। अब Dissolution हो रहा है, अब हमें पता चल रहा है अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी हो रही है या अनरिकॉर्डेड एसेट हो रहा है, ठीक है। अब मुझे बता दो जरा, अगर मुझे पहले पता चलता, कभी पता चल जाता कि अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी है तो क्या एंट्री करते? अगर कभी भी हमें सपोज पता चल जाता, अभी Dissolution को भूल जाते हैं, अगर हमें पता चलेगा कि हमारी अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी है 5,000, 5,000 की लाइबिलिटी एंट्री करनी पड़ेगी, तो हम क्या करेंगे, तो लाइबिलिटी जो है, अगर एक क्रेडिटर हो तो क्रेडिटर जो भी वो होगा, या जो बंदे का नाम होगा वो जो भी होगा, 5,000 उसको क्रेडिट करेंगे, डेबिट इसको करेंगे। सर ये तो अब हमारा खर्चा हो जाएगा ना, ये तो हमारा खर्चा हो जाएगा। तो सपोज ये परचेज होती उस वक्त, ये परचेजेस होती और हमने इसको एंट्री ही नहीं की थी, तो स्टॉक तो हमने फिजिकली कैलकुलेट करके ले लिया था, उसमें तो इंपैक्ट नहीं आया था, तो एंट्री क्या हो जाती है, purchase account debit to, but अब तो परचेज होता ही नहीं, परचेज होता तो किस में जाता है, पीएनएल में जाता तो क्या होता है, एज खर्चा होता है, तो खर्चा कम हो गया तब, it means वहां से प्रॉफिट आया है, तो प्रॉफिट आया तो कहां पे गया, रिजर्व में। तो नॉर्मली हम क्या करते हैं, हम रिजर्व को डेबिट करते हैं तो लायबिलिटी। नॉर्मली मैं बोलता हूँ जनरल में होता है रिजर्व अकाउंट डेबिट होता है या profit and loss account debit होता है, ठीक है। जहां से वो खर्चा हो गया है तो वो अकाउंट डेबिट करेंगे, मतलब ये खर्चा होता तब, अब प्रॉफिट ज्यादा हो गया था, अब प्रॉफिट इतना नहीं होना चाहिए था तो प्रॉफिट लॉस अकाउंट डेबिट करेंगे, या अगर वो रिजर्व है तो रिजर्व को डेबिट करते तो लायबिलिटी कर लेते। ये तो हम तब कर लेते तो लायबिलिटी को बुक्स में दिखाते थे। या जब हम रिवैल्यूएशन करते थे partnership Partnership में जब रिवैल्यूएशन कर रहे थे तब बोलते थे अगर कोई अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी है तो किस में जाएगी, रिवैल्यूएशन अकाउंट में। रिवैल्यूएशन अकाउंट में जाएगी तो हम क्या करते थे, revaluation account debit to unrecorded liability करके या टू क्रेडिटर करके जो भी होता है। तो फिर नॉर्मली क्या होता है, वो लॉस हो जाता है वहां पे, और वो लॉस ओल्ड पार्टनर्स में जाता है in their profit sharing ratio, old profit sharing ratio. तो ये भी तो अल्टीमेटली उनका रिजर्व था, उनका पीएनएल था। तो अल्टीमेटली इंपैक्ट ये, जब भी मेरी लायबिलिटी आ जाती है, बाद में पता चलता है कि लायबिलिटी है जिसको अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी है, तो उसका इंपैक्ट क्या होगा, अल्टीमेटली इतने कॉरस्पॉन्डिंग मेरा लॉस हो जाएगा अगर मेरा कुछ वहां पे एसेट नहीं आ रहा है तो इतना मेरा लॉस हो जाता है और वो पार्टनर्स बेयर करते हैं, उनके प्रॉफिट में से लेंगे, और नहीं होगा तो उनके कैपिटल में से लेंगे। सिमिलरली अब Dissolution में क्या हो जाएगा, Dissolution में क्या हो जाएगा, मेरे पास एक अनरिकॉर्डेड एसेट आ गया, अगर लायबिलिटी होगी तो क्या होगा, लॉस होगा, और एसेट आएगा तो क्या फायदा होगा, तो फायदा किनको जाएगा, पार्टनर्स को। अब Dissolution में क्या होगा, अगर इसी तरह से एसेट होता तो मैं क्या करता, fixed asset account debit to profit and loss account लेता और प्रॉफिट से फिर डिस्ट्रीब्यूट करता पार्टनर्स में। अब क्योंकि Dissolution हो रहा है, अब कोई profit and loss नहीं है, अब क्या है, खाली realisation account है, खाली realisation account है। तो हमने क्या किया, हमने सारे एसेट्स और सारी लायबिलिटीज को ले लिया है। तो हमने क्या किया, जितने भी अकाउंट्स है, जितने भी अकाउंट्स है हमारे, उन सबको क्लोज कर दिया। अब हमें पता चल रहा है कि ये 2000 का एसेट है, सपोज ये एक एसेट है, ये एक एसेट है जिसका वैल्यू 2000 है। ये हमें पता चला जब हम दुकान को बंद कर रहे थे, हम सारा सामान बेच रहे थे, वहां पे हमें चला पीछे स्टोर में ये 2000 का एक एसेट पड़ा हुआ है। तो इसका मैं देख रहा हूं कहीं पे बुक्स पे कोई निशान नहीं है, वो निशान नहीं है, बुक्स सारे क्लोज हो गए। तो इस एसेट को मैं डेबिट नहीं करूंगा, अब फिक्स्ड एसेट अकाउंट डेबिट नहीं करूंगा। तो मेरा मकसद है कि अब मुझे बुक्स क्लोज करनी है, अब मुझे कोई एसेट वैसेट नहीं रखना है। तो मैं क्या करूंगा, मेरा जो रियलाइजेशन अकाउंट है वहां पे मैंने सारे एसेट्स ले लिए, realisation account मेरे पास है, फाइन, रियलाइजेशन मेरा अकाउंट है, मैंने इसमें अपने सारे एसेट्स बैलेंस शीट से खत्म कर दिए। अब क्या होगा, देखो अब क्या होगा, अब सपोज इस 2000 को एसेट को अगर मैं बेच दूंगा, इसकी वैल्यू 2000 है, बट मैंने बुक्स में कहीं नहीं दिखाई थी, बुक्स में जो एसेट्स थे उनको भी मैंने क्लोज कर दिया रियलाइजेशन अकाउंट में। अब सिंपली ये मेरे पास एक एसेट है, अब अगर मैं इसको बेचूंगा, सपोज उसको 2000 रुपये आ जाएगी, तो एंट्री क्या हो जाएगी सर, एंट्री हो जाएगी कैश अकाउंट डेबिट, आपके पास कैश आएगा 2000 to realisation account, to realisation account. तो एंट्री क्या हो जाएगी, realisation account by cash 2000, बस कुछ एंट्री नहीं होगी। अनरिकॉर्डेड एसेट अगर होगा, अगर अनरिकॉर्डेड एसेट होगा मतलब वो बैलेंस शीट में नहीं था, इस वाली बैलेंस शीट में नहीं था, बाद में पता चला कि हमारे पास तो 2000 का एसेट है, तो तुम क्या करोगे, इसको बेच दोगे, जितना भी पैसा आएगा वो रियलाइज अकाउंट में क्रेडिट करोगे, ठीक है। तो एंट्री हो जाएगी cash account debit to realise account, तो 2000 का तुम्हारा अब फायदा हो जाएगा, ठीक है। पहले तुम क्या बोलते, एसेट को 2000 से रिकॉग्नाइज करते, एसेट को 2000 से रिकॉग्नाइज करते तो पीएनएल लेते, तो पीएनएल से फायदा पार्टनर्स को जाता। फिर इस एसेट को बेच दे, सपोज 2000 में एंट्री होती cash account debit to fixed asset, तो fixed asset cancel, cash account debit to profit loss account, वो एंट्री होती। बट अब तुम फिक्स्ड एसेट को रिकॉग्नाइज नहीं करोगे तो उसको छोड़ दो, अब क्या हो जाएगा, तुम बेच दोगे, कैश आएगा, कैश अकाउंट डेबिट, तो तुम्हारा फायदा है टू रियलाइज अकाउंट इसमें जाएगा। वैसे भी तुम्हें 2000 का एसेट मिल रहा है, तो कुछ था भी नहीं, तो 2000 का फायदा हो रहा है ना। अब तो इसी तरह से अगर लायबिलिटी है तो 5,000 का नुकसान हो रहा है ना, तो नुकसान लायबिलिटी को क्या करोगे, पे। अब क्या करोगे, अब लायबिलिटी क्रिएट नहीं करोगे, आप क्या करोगे, लायबिलिटी को पे करोगे तो क्या हो जाएगा, तो कैश अकाउंट, कैश चला जाएगा 5,000 और डेबिट इसको करोगे realisation account को। तो क्रक्स क्या निकला, अगर मेरे पास अनरिकॉर्डेड एसेट है, क्योंकि अब मैंने सारे अपने एसेट्स खत्म कर दिए हैं, अब मैं कोई एसेट का डेबिट नहीं करूंगा, तो जितना भी फायदा आएगा, जितना भी मुझे कैश रियलाइज हो जाएगा इस एसेट से, उस कैश को डेबिट करूंगा और रियलाइज अकाउंट को क्रेडिट करूंगा। सिंपल बात है। एसेट है तुम्हारे पास, अब अभी तक कहीं रिकॉर्ड नहीं किया था, कोई बात नहीं, अब भी इसको बुक्स में रिकॉर्ड नहीं करेंगे, अब इसको बेच देंगे, वहां से जो भी कैश आएगा उसकी एंट्री करेंगे, एंट्री हो जाएगी cash account debit to realise. Similarly अगर लायबिलिटी है अनरिकॉर्डेड तो एंट्री क्या हो जाएगी, अगर अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी है तो एंट्री क्या हो जाएगी, सर लायबिलिटी है तो हमें पे करना पड़ेगा, तो जितने में भी इसको पे कर दियो टू कैश करो, डेबिट करो रियलाइज अकाउंट, क्योंकि वो नुकसान है, तो नुकसान होगा तो लास्ट में फिर पार्टनर्स में जाएगा, फायदा होगा तो लास्ट में पार्टनर्स में जाएगा। रियलाइज अकाउंट हमारा एक डब्बा है, प्रॉफिट लॉस सब कुछ उसी में जाएगा, वहां पे जो बचेगा वो पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। फाइन। तो अगर मेरे पास अनरिकॉर्डेड एसेट है तो वहां से जितना भी पैसा आएगा वो realisation account में चला जाएगा, और अगर मेरे पास अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी है उसको जितना भी पैसा देना पड़ेगा वो realisation account में जाएगा। ठीक है, ये एक बात हो गई। दूसरा चीज क्या हो सकता है अब इसमें, अगर ये मेरे पास अनरिकॉर्डेड एसेट है 2000 का, सपोज एक मोटर है हमारे पास, एक मोटर है, ठीक है, हमने कभी मोटर लिया था, पानी नहीं आ रहा था तो हमने वो मोटर लिया था, अब हम उसको भूल गए थे अकाउंटिंग करना जो भी था, अब उसकी वैल्यू 2000 है। अब पार्टनर बोल रहा है कि यार इस 2000 के एसेट को मत भेजो, इसको ना मैं लेता हूं अपने घर, तो एंट्री क्या हो जाएगी बेटा मुझे बता दो एंट्री क्या हो जाएगी। मैं जब बोलूंगा उससे पहले वीडियो को पॉज कर लो और खुद सोचो अकाउंटिंग एंट्री क्या हो जाएगी। अभी तक क्या था, मैं इसको 2000 में भेजता, मैं बोलता कुछ मत करो, इसको भेजो मोटर को 2000 में, तो 2000 आ जाएगा, तो cash account debit to realise account करो। अब बोल रहा नहीं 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 कैश इसको भेजो मत, ये मेरे घर में काम आएगा, तो हम बोलेंगे ठीक है तू बोल कितना देगा इसको, तो हमें मार्केट में 2000 में आएगा, तू भी 2000 दे दे। तो फिर क्या बोलेंगे पार्टनर को, भाई तुझे 2000 देना पड़ेगा इसको। अब वो कैश तो नहीं देगा, तो हम क्या करेंगे, क्या करेंगे, वेरी गुड सर, हम उसका कैपिटल अकाउंट डेबिट करेंगे। अगर पार्टनर ये टेक ओवर करता है, if taken over by partner, तो एंट्री हो जाएगी बाय कैश नहीं सर, कैश तो नहीं आएगा, हमने तो पार्टनर को दिया, तो टोटल पार्टनर के अकाउंट को debit, A's capital account by A's capital account. अगर कैश आ जाए तो कैश अकाउंट डेबिट करेंगे, और अगर कोई पार्टनर ले रहा है इस एसेट को तो क्या करेंगे, बाय एज कैपिटल अकाउंट। इसी तरीके से अगर कोई एसेट डायरेक्टली भी कोई पार्टनर लेता है, सपोज ये फिक्स्ड एसेट था मेरा 36,500, ये तो मैंने इधर लाया है फिक्स्ड एसेट 36,500, ठीक है। इसके बाद अगर ये पार्टनर डायरेक्टली लेता है 42,000, तो या तो हो जाएगा बाय कैश 42,000, अगर कोई पार्टनर ले रहा है एसेट तो 42,000। सपोज आपके पास बाइक है और बाइक पार्टनर बोल रहा है, तो बाइक अकाउंट है भी बुक्स में, अनरिकॉर्डेड एसेट नहीं है, बैलेंस शीट में है एसेट, तो आप क्या करते हो उसको रियलाइज अकाउंट में लेते हो। अब वो खत्म हो गया, अब वो बाइक है, बाइक से जितना भी पैसा आएगा तो cash account debit to realise account. But अगर वो पार्टनर लेता है तो पार्टनर का कैपिटल अकाउंट डेबिट करेंगे। इसी तरह से unrecorded liability realise account debit cash. But अगर कोई पार्टनर बोलता है कि मैं ये लायबिलिटी खुद पे करूंगा, हम क्या करेंगे, हम उसके कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करेंगे। सर क्रेडिट करेंगे? हाँ बेटा क्रेडिट करेंगे। हमारा जाता कैश, अब तो कैश हमारा नहीं गया, कैश अब उसके अकाउंट से खुद ही जाएगा। वो बोलता है मैं इसको डायरेक्टली पे करूंगा, तो हम क्या बोलेंगे, ठीक है हम तेरे अकाउंट में क्रेडिट करते हैं। तो हम तब करेंगे realise account debit to suppose B है, बी ने बोला कि मैं टेक ओवर कर रहा हूं, बी is capital account. समझ आई बात? अगर कोई एसेट पार्टनर लेता है तो पार्टनर के कैपिटल अकाउंट को डेबिट करेंगे, रियलाइज अकाउंट को क्रेडिट करेंगे। और अगर कोई लायबिलिटी पार्टनर बियर करता है तो उसके अकाउंट को क्रेडिट करते हैं। ठीक है, कभी कभी क्या होगा, सपोज एक और चीज मैं बताता हूं, अब मैं देखूंगा तुम्हें एंट्री करनी आएगी नहीं आएगी। यहां पे ये क्रेडिटर है ना, क्रेडिटर, ये क्रेडिटर बोल रहे हैं हमें, क्रेडिटर कितने हमारे 48,000 के, 48,000 के क्रेडिटर हमें बोल रहे हैं कि हमें फिक्स्ड एसेट लेंगे। क्या बोल रहे हैं, हमें फिक्स्ड एसेट लेंगे और हमें 20,000 रुपया दे दो अलग से। क्या दे दो, सपोज 20,000 ज्यादा होता है, हाँ 20,000 लेता हूं। क्रेडिटर बोलते हैं हम तुम्हारे फिक्स्ड एसेट लेंगे और 20,000 में दे दो। तो मैंने क्या किया था सबसे पहले जब मैंने रियलाइज अकाउंट बनाया था सर, मैंने realisation account debit to fixed asset तो ऑलरेडी किया था मैंने, ये फिक्स्ड एसेट को तुमने ऑलरेडी खत्म किया था, अब कुछ नहीं है यहाँ पे, सिर्फ फिक्स्ड एसेट खत्म हो गया, उसको रियलाइज। इसी तरह से हमने क्रेडिटर्स को भी कर दिया है 48,000 में, इनको भी खत्म कर दिया। यहाँ पे बुक्स में अब कुछ नहीं है, ना क्रेडिटर ना फर्नीचर है। अब क्रेडिटर बोल रहे हैं कि हम जो तुम्हारा फर्नीचर है लेने के लिए तैयार है, हमें तुम्हारा सारा फर्नीचर लेंगे और हमें 20,000 रुपया दे दो। तो नेट में क्या हो जाएगा, अब फिक्स्ड एसेट चला गया, उसकी अब कोई एंट्री नहीं हो जाएगी क्योंकि फिक्स्ड एसेट को ही तुमने बुक से खत्म कर दिया। क्रेडिटर भी खत्म हो जाएगा, उसकी कोई एंट्री नहीं हो जाएगी। नेट एंट्री क्या हो जाएगी, अब फाइनली क्या ट्रांजैक्शन हो रही है, फाइनली हम उनको 20,000 रुपया दे रहे हैं, फिक्स्ड एसेट भी दे रहे हैं, बट फिक्स्ड एसेट तो मेरे पास अब बुक्स में है ही नहीं, मैंने उसको खत्म कर दिया है। क्रेडिटर भी मेरे खत्म हो रहे हैं सारे, तो मेरे पास क्या जा रहा है अब फाइनली सर, मेरा 20,000 का क्या जा रहा है। तब सिर्फ एंट्री हो जाएगी realisation account debit to cash 20,000, इनको जो मैंने क्रेडिटर्स को दे दिया। ठीक है, समझ आई बात? मैंने क्या बोला, मैंने बोला कभी कभी हो सकता है तुम्हारे जो लाइबिलिटीज थे वो डायरेक्टली तुम्हारा कोई एसेट ले गए, तो एसेट का क्रेडिट नहीं करना है क्योंकि एसेट को तुमने ऑलरेडी क्रेडिट कर दिया, एसेट खत्म कर दिया। लाइबिलिटी को भी फर्दर डेबिट नहीं करना है, उसको तुमने ऑलरेडी खत्म कर दिया। अब जितना वो फाइनली ले रहा है वो कितना भी ले, उसका कोई अकाउंटिंग एंट्री नहीं होगा। अकाउंटिंग एंट्री उसके बगैर अगर कुछ जा रहा है, कैश अगर जा रहा है तो कैश तो जा रहा है ना, क्योंकि कैश अभी मौजूद है, कैश खत्म नहीं किया, तो कैश का ही खाली एंट्री हो जाएगा। समझ आई बात? अब कुछ क्वेश्चन करेंगे तो उससे क्लियर हो जाएगा और ठीक है।
अब इलस्ट्रेशन नंबर 3 पे आ जाओ। A and B are partners in a firm, they decided to dissolve the firm due to frequent conflicts between them. उनको बीच में लड़ाइयाँ हो रही थी, तो इन्हें डिसाइड किया कि हम क्या करेंगे, बिजनेस को ही बंद करेंगे। Give journal entries if a machinery which was completely written off from the books. अब देखो अनरिकॉर्डेड एसेट ऐसे भी हो सकता है। <clears throat> हमारे पास एक मशीनरी थी, जैसे इस क्वेश्चन में है, मशीनरी कितने की थी, मशीनरी कंप्लीटली राइट ऑफ कर दी थी, मतलब एक फिक्स्ड एसेट था हमारा, मशीनरी था, वो सपोज 10,000 का लाया था, सपोज वो हमने लाया था 1 लाख का, और हमने उसको 10 सालों में राइट ऑफ कर दिया है, 10-10 हजार से डेप्रिशिएट कर दिया है। अब उसकी बुक वैल्यू क्या है, जीरो, तो एसेट तो कुछ है ही नहीं, वो एसेट वो खत्म हो गया क्योंकि अब मशीनरी डेप्रिशिएट करके जीरो हो गया है, बट मशीनरी तो है ना उधर। अब बोल रहे ये क्या हो गया, अब as good as this is not in the balance sheet, तो this is as good as unrecorded asset. अब हमने इसको बेच दिया और वहां से 10,000 रुपया आ गए, रियलाइज्ड 10,000। अब तुम्हें उस मशीनरी से 10,000 रुपया आ गए जिसका वैल्यू बुक्स में जीरो है, तो एंट्री क्या हो जाएगी सर, हमें फायदा हो जाएगा 10,000 का, सर हमें कैश आ जाएगा, कैश अकाउंट डेबिट और टू, ये फायदा हो गया 10,000 का, तो कहां पे लेंगे, रियलाइज अकाउंट में। सर हम करेंगे रियलाइजेशन एंट्री हो जाएगी, सर एंट्री हो जाएगी cash account debit to realisation account 10,000, ठीक। अब इसका B part, taken over by partner at 5,000 8,000। अगर ये पार्टनर ने लिया सर कैश तो नहीं आएगा, बट कितना है 8,000, सर कैश तो नहीं आएगा तो क्या होगा, जो पार्टनर है बी, तो क्या करेंगे, B's capital account debit 8,000 to realisation account. समझ आई बात? देखो अगर मैं बोल रहा हूं नॉर्मल एसेट भी, अगर तुम्हारा जो रिकॉर्डेड एसेट भी है ना, रिकॉर्डेड एसेट को भी तुम क्या कर रहे हो, तुम उसको यहां पे ले रहे हो, वो खत्म हो रहा है, फिर जो भी होगा रिकॉर्डेड है या अनरिकॉर्डेड है उसका कुछ नहीं देखना है तुम्हें। तो जितना पैसा आ रहा है रियलाइज अकाउंट को डेबिट करो, रियलाइज अकाउंट में क्रेडिट करो और उसको कैश को डेबिट करो। और अगर कैश नहीं आ रहा है, पार्टनर दे रहा है, पार्टनर ले रहा है, तो पार्टनर को डेबिट करेंगे, ठीक है। तो तभी मैं बोल रहा हूं, तो आपका बुक क्या कर रहा है, बहुत सारी केस स्टडीज खुद बना रहा है। तो अगर ये केस स्टडीज नहीं भी होती तुम्हें खुद आ जाता, बट क्योंकि मुझे लगा कि बच्चे डर रहे हैं, उनको लग रहा है नहीं हमें सारा कराना है, तो मैं सारी इलस्ट्रेशन डिस्कस कर रहा हूँ। अदरवाइज तुम्हारा रिकॉर्डेड हो या अनरिकॉर्डेड हो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, फर्क इतना ही है, रिकॉर्डेड होगा तुम उसको रियलाइजेशन में खत्म कर रहे हो, और अगर अनरिकॉर्डेड होगा तुम उसको रिकॉर्डेड नहीं कर रहे हो, क्योंकि वो तो हम तुम ऐसे भी हमारा गर्ज क्या है, हमें अपनी बुक्स खत्म करनी है, वो तो हमने खत्म कर दिया, अब नया एसेट क्रिएट करने का कोई फायदा नहीं है, तो हम कोई एसेट नहीं करते, जितना फायदा आ जाएगा उसको रियलाइजेशन अकाउंट में लेते हैं। इसी तरीके से treatment of unrecorded liability, L and M are partners, they decided to dissolve the firm, there was an unrecorded liability of 10,000। तो एल और एम ने बिजनेस क्लोज कर दिया, बट अब पता चला कि हमारे पास 10,000 की लाइबिलिटी जो हमने बुक्स में रखी नहीं, अगर लाइबिलिटी होती तो हम इसको 48,000 को रियलाइज अकाउंट में लेते, बट है ही नहीं 48,000, कोई दिक्कत नहीं।
अब बताओ, the firm had paid 75,000 in full settlement of their claim. अब इस 10,000 की लायबिलिटी वालों को हमने 7,500 दे दिया, तो एंट्री क्या हो जाएगी sir? Realisation account debit to cash 7,500, सीधी सी बात है ना। तो तुम्हें पता नहीं था कि लायबिलिटी है, अब लायबिलिटी है 7,500 तो पे करो ना, तो एंट्री क्या हो जाएगी? Realisation account debit to cash. तो इसी तरह से रिवैल्यूएशन भी होता है कि ओल्ड पार्टनर में ये अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी, तो एंट्री क्या करते थे? Revaluation account debit to cash या टू that liability, अगर रिकॉर्ड करते थे उसको बुक्स में, ठीक है, और वो ओल्ड पार्टनर्स बियर करते हैं। इसी तरह से 7,500 का फाइनली हमारा लॉस हो रहा है, तो realisation account debit to cash. The liability is taken over by partner M. अब ये बोल रहा है कि ये जो 10,000 की लायबिलिटी है, एम बोल रहा है मैं पे करूंगा, तो एम को कितने से क्रेडिट करेंगे? जिस वैल्यू पे उसको एग्री हुआ है, एग्री 10,000 ही हो गया है। पहले केस में बोला था 7,500 में सेटल कर दिया, बट दूसरे केस में ये नहीं बोल रहा था हमने कितने में सेटल कर दिया, तो सेटल तो पूरा 10,000 में माना गया, तो एम तो उनको 10,000 देगा, तो एम ने बोला कि मैं लायबिलिटी ले रहा हूँ, तो हम एम के कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करेंगे, तो एंट्री क्या हो जाएगी? Realisation account debit to M's capital account 10,000, ठीक है। उसके बाद है, ये था हमारा treatment of unrecorded assets and liabilities. अब हम पढ़ेंगे ट्रीटमेंट ऑफ, हालांकि ये मैंने परसों डिस्कस किया था, ट्रीटमेंट ऑफ रिजर्व्स। अगर आपके पास रिजर्व्स है या एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स है, अगर तुम्हारे पास रिजर्व्स है या एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स है तो इसको क्या करते हो सर? हमने बोला था हम तीन अकाउंट बनाते हैं Dissolution में, एक रियलाइज अकाउंट बनाते हैं, एक पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते हैं और कैश अकाउंट है। तो रियलाइज अकाउंट में हम सारी एसेट्स और लायबिलिटीज को लेते हैं, और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में जो पार्टनर्स का बैलेंस होगा वो, और जो रिजर्व्स होंगे और एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स होंगे या लॉसेस होंगे। सर एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स होंगे या लॉसेस होंगे, इन सबको हम ट्रांसफर कर रहे हैं directly to partners capital accounts, ठीक है, इसको रियलाइज अकाउंट में नहीं लेते हैं। अब देखो illustration number 5, treatment of accumulated profits and losses. A, B and C were partners in a firm sharing profits and losses in the ratio of 3:2:1. ये इनका profit sharing ratio था 3:2:1. It was decided to dissolve the firm with effect from 31st December 2018 on that date. तो उन्होंने डिसाइड किया कि 31 दिसंबर को हम अपना बिजनेस क्लोज करेंगे। On that date profit and loss account showed a debit balance of 1,20,000 and general reserve shows a balance of 1,50,000. Profit and loss का बैलेंस क्या है? डेबिट। डेबिट का मतलब क्या होता है? प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस होता है, उसका मतलब क्या हो गया? लॉस। प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस मतलब क्या हो गया? लॉस, क्योंकि प्रॉफिट का क्रेडिट बैलेंस होता है, अब इसका लॉस है, डेबिट बैलेंस है, तो एसेट साइड से होगा। कितना है? 1,20,000। और सर जनरल रिजर्व का बैलेंस है 1.5 लाख। अब बैलेंस कुछ नहीं लिखा है, क्रेडिट है डेबिट, तो क्या होगा? क्रेडिट, अनलेस अदरवाइज मेंशन्ड। तो जो क्रेडिट वाले होंगे वो क्रेडिट ही होगा, जो डेबिट वाला होगा उसका डेबिट होगा। बट प्रॉफिट लॉस का क्योंकि डेबिट था तभी उन्होंने मेंशन कर दिया था कि उसका डेबिट है, ठीक है।
तो अब क्या करोगे, give necessary journal entries. Profit and loss में 1,20,000 का डेबिट है तो उसको क्या करोगे, this is the accumulated loss, इसको कहां पे ट्रांसफर करोगे, पार्टनर्स में। पार्टनर कौन है, ए बी सी, तो एंट्री क्या करोगे सर, एंट्री हो जाएगी A's capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to profit and loss account. Profit and loss का डेबिट बैलेंस था उसको क्रेडिट करेंगे 1,20,000 है, तो प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट, प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट खत्म हो जाएगा। ए बी सी को डेबिट करेंगे in their profit share ratio 3:2:1, तो इसको 60,000 का डेबिट करेंगे, इसको 40,000 का डेबिट करेंगे, इसको 20,000 का डेबिट करेंगे, being profit and loss account written off, ठीक है। उसके बाद जनरल रिजर्व का बैलेंस 1.5 लाख है, तो जनरल रिजर्व क्या था, क्रेडिट, इसको क्या करेंगे, डेबिट, एंट्री क्या हो जाएगी, general reserve account debit to A's capital account to B's capital account to C's capital account in 3:2:1। इस तरीके से हमारा क्या हो जाएगा, इस तरीके से हमारा जनरल रिजर्व अकाउंट भी क्लोज हो जाएगा और हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी क्लोज हो जाएगा। तो क्रैक्स क्या निकला, जो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स होंगे, रिजर्व होंगे, उनको हम ट्रांसफर करते हैं पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट्स में डायरेक्टली, उनको हम रियलाइज अकाउंट में नहीं लेते हैं, क्योंकि they are the undistributed profits and losses and they belong to the partners, they will be directly taken to the partners capital accounts, ठीक। उसके बाद है treatment of workmen compensation fund. Treatment of workman compensation fund, मैं तो बोल रहा हूं बेटा कुछ नहीं है इतने केसेस बनाने की, बस जो भी आएगा उसको लॉजिकली सोचो, बट चलो आपका है, मैं भी इसको डिस्कस करता हूं। Treatment of workman compensation fund, ये आपका आगे एडमिशन और रिवैल्यूएशन में भी, एडमिशन में भी था, रिटायरमेंट में भी था। पहले समझेंगे वर्कमैन कंपनसेशन फंड क्या होता है। क्या होता है वर्कमैन कंपनसेशन फंड? सर हमारे जो वर्कर्स होते हैं ना, जैसे हमारे सर हमारी ना फैक्ट्री है या हमारे पास हमारी मिनरल वाली ये है जो मिनरल्स निकालते हैं, ओर्स वोर्स है वहां से निकालते हैं, माइनिंग करते हैं, तो सर वहां पे ना खतरा होता है कि वर्कर की खुदा ना खास्ता डेथ ना हो जाए, तो फिर उनको पेमेंट करनी पड़ती है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम एक वर्कमैन कंपनसेशन फंड रखते हैं। क्या रखते हैं पार्टनर्स? Workman compensation fund. खुदा ना खास्ता कल हमारे वर्कर को कुछ चोट आ जाए या एक्सीडेंट हो जाएगी, उनको पैसा देना पड़ता है, तो हम यहाँ से देते हैं। तो हम क्या करते हैं, हर साल अपने प्रॉफिट एंड लॉस में से कुछ कुछ पैसा निकालते हैं। तो हम हर साल क्या करते हैं, profit and loss account debit to WCF करते हैं। सपोज हम हर साल 10-10 हजार कर रहे हैं या 1-1 हजार कर रहे हैं, वर्कर्स के लिए कर रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, अपना प्रॉफिट कम कर रहे हैं। अब बैलेंस शीट में जिस दिन हमने Dissolution कर दिया, वर्कमैन कंपनसेशन फंड आ रहा है 50,000, सपोज क्या आ रहा है, वर्कमैन कंपनसेशन फंड 50 आ रहा है। अब Dissolution हो रहा है, Dissolution, इस वर्कमैन कंपनसेशन फंड को क्या करेंगे सर, उस दिन क्या करेंगे हम देखेंगे कि क्या आज की डेट में जब बिजनेस क्लोज हो रहा है क्या वर्कर्स के कोई लाइबिलिटी है, क्या कोई लाइबिलिटी है, कोई क्लेम है। अगर कोई लाइबिलिटी नहीं है it means अब इस फंड की जरूरत नहीं है। अब इस फंड की जरूरत नहीं है तो कहां से निकाला था? प्रॉफिट से निकाला था। तो प्रॉफिट किन का हिस्सा था? पार्टनर्स का हिस्सा था। तो ये अब किन को जाएगा? पार्टनर्स को जाएगा। तो फिर इसको ट्रांसफर करेंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, तो एंट्री हो जाएगी। अगर वर्कमैन कंपनसेशन की कोई लाइबिलिटी नहीं है, if no liability arises, अगर इस दिन कोई लाइबिलिटी है, मतलब किसी वर्कर का कुछ चोट नहीं लगी है, किसी वर्कर की डेथ नहीं हुई है, किसी वर्कर को कोई पेमेंट नहीं करनी है इस कंटेक्स्ट में, तो अगर कोई लाइबिलिटी नहीं है तो हम क्या करेंगे? Workman compensation fund account debit 50,000 to partners capital accounts 50,000, किस रेशे में? इन their PSR, ठीक है, जो भी उनका PSR है उसमें ट्रांसफर करेंगे, ठीक। बट ये तो हुआ तब अगर कोई लाइबिलिटी नहीं है। अगर कोई लाइबिलिटी नहीं है तो इस फंड की जरूरत नहीं है, तो इस फंड कहां से आया? प्रॉफिट को कम कर दिया था, तो प्रॉफिट को कम नहीं करते तो वो प्रॉफिट किसको जाता? पार्टनर को। तो इसको पार्टनर्स को जाता, इसको ट्रीट करो एज this accumulated profit, ठीक है, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है। अब सपोज लाइबिलिटी है, आज की डेट में जिस दिन Dissolution होगा तो पता चल गया कि एक लाइबिलिटी है 20,000 की, क्या है? 20,000 की। It means 50,000 में से तो 20,000 हमने देना है, 20,000 देना है, बचा कितना? 30,000। तो 30,000 जाएगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। क्या जाएगा? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। और लाइबिलिटी कितनी रही फिर हमारी? लाइबिलिटी फिर कितनी रही? तो ये ऐसे हो जाएगा फिर, this is the liability, workman liability, and this is the balance in the workman compensation fund, ठीक है। तो इस 30,000 को हम कहां लेंगे? इस 30,000 को हम कहां लेंगे? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। और उस 20,000 को कहां लेंगे? ये क्योंकि अब लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी को कहां लेते हैं सर? realisation account में। क्या लेते हैं? realisation account में। तो एंट्री हो जाएगी टू रियलाइजेशन अकाउंट 20,000, और फिर जब वो वहां से पे हो जाएगा तो एंट्री हो जाएगी realisation account debit to cash 20,000। समझ आई बात? सर हमें समझ नहीं आ रहा है। मैं बोल रहा हूं देखो बेटा, वर्क्समैन कंपनसेशन फंड कितना है? 50,000। 50,000 का आप देखो, 50,000 का फंड है। अब लाइबिलिटी कितनी है सर? लाइबिलिटी कुछ नहीं है। लाइबिलिटी कुछ नहीं है तो एंट्री क्या करेंगे? इसको पार्टनर्स में ले जाएंगे डायरेक्टली। बट सर लाइबिलिटी है 20,000 की, तो एंट्री क्या हो जाएगी? वर्कमैन कंपनसेशन फंड 50,000 का है, तो अगर 20,000 की लाइबिलिटी है तो उस 20,000 को पे करोगे तो एंट्री क्या करोगे सर? हम एंट्री ऐसे कर सकते हैं, workman compensation account debit to cash 20,000, इसमें से 20,000 गया। अब 20,000 तुमने उसको कैश दे दिया, सपोज तुमने उसको कैश दे दिया 20,000, तो कैश चला गया, तो इसको क्या पीएनएल से डेबिट करोगे? नहीं सर, हमने इसके लिए फंड क्रिएट करता है। जब फंड बेस्ड अकाउंटिंग करते हैं, अगर कोई फंड होता है तो क्या करते हैं? उस फंड को डेबिट करते हैं। जब डेटर का doubtful provision for doubtful debt होता है और उसके बाद डेटर बैड डेट होता है तो किसको राइट अप करते हो, क्या से डेबिट करते हो? प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट से करते हो, ना कि पीएनएल को अगेन करते हो। अब 20,000 का हमारा खर्चा हो गया, वर्कर को दे दिया, तो अब फंड है तो फंड से डेबिट करेंगे। अब कितना बचेगा फंड सर? अब फंड बचेगा 30,000 ही, तो इस 30,000 को पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में ले लो। तो यहां पे मैंने क्या कर दिया, टू कैश हो गया डायरेक्टली। बट इसको हम ऐसा भी कर सकते हैं, हम क्या करेंगे, हम ऐसा कर सकते हैं workmen compensation fund को डेबिट करेंगे टू realisation account करेंगे और बाद में realisation account debit to cash करेंगे, जब वहां देंगे तो वहां करेंगे। तुम वैसा भी कर सकते हो डायरेक्टली, बट ऐसे भी कर सकते हो। यहाँ पे मैंने वही चीज कर, दूसरी चीज workmen compensation account debit 30,000 to partners capital account 30,000, workmen compensation account debit 20,000 to realisation account 20,000, और जब पे कर दिया realisation account debit to cash 20,000। या तुम डायरेक्टली कर सकते हो workmen compensation fund to cash 20,000, ये खत्म हो गया, पीछे बचा 30,000, वो पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में लोगे, ठीक है। क्रक्स याद रखना, workmen compensation fund आपने प्रॉफिट से बनाया होता है और जिस Dissolution होगा या इवन जिस दिन तुम्हारा रिवैल्यूएशन ये एडमिशन होता है, तो एडमिशन में भी सपोज यही चीज था, तो आज के पार्टनर्स ने पिछले प्रॉफिट से कम कर दिया था इतना पैसा, तो आज उसको रीअसेस करते हो लायबिलिटीज को। क्या workmen compensation की लायबिलिटी 50,000 जरूरत है? नहीं सर, 20,000 की जरूरत है, तो 20,000 रहने तो बाकी 30,000 को खत्म करके पार्टनर के ओल्ड प्रॉफिट शेयर रेशियो में ले लो। इसी तरीके से यहां भी उसको वो खत्म कर देते हैं जितने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब इलस्ट्रेशन नंबर 6 देखो। A firm of partner X and Y sharing profits in the ratio of 2:1 was dissolved. The firm has the following position. Firm की बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड में workmen compensation fund है 30,000। फर्स्ट केस दिया है there is no liability against this fund, show the account generate. अब कोई लायबिलिटी नहीं है 30,000 की, तो 30,000 को क्या करेंगे सर, 30,000 को हम खत्म करेंगे, 30,000 को खत्म करके हम पार्टनर्स में ले जाएंगे in their profit share ratio 2:1। तो एंट्री क्या हो जाएगी सर, एंट्री हो जाएगी workman compensation fund account debit 30,000 to A's capital account 20,000 to B's capital account 10,000। Case B 30,000 है but claim of 12,000 is payable to worker as work compensation against this fund. अब 12,000 की लायबिलिटी है तो 30,000 में से 12,000 लायबिलिटी है, पीछे कितना बचा 18,000, तो 18,000 कहां जाएगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में 2:1 में, तो एक में 12,000 दूसरे में 6,000, तो और ये जो 12,000 की लायबिलिटी इसको ट्रांसफर करेंगे realisation account में। सर एंट्री हो जाएगी workmen compensation to partners capital account 18,000 किसमें 12 और 6 में, और realisation account में जाएगा 12,000, और जब फिर realisation account से पे करोगे तब एंट्री हो जाएगी realisation account debit to cash 12,000। But अभी तुम्हें नहीं लिखा है पे किया है नहीं किया है, तो अभी तुम क्या करोगे जो 12,000 है उसको realisation account में ट्रांसफर करोगे, तो एंट्री हो जाएगी workmen compensation fund account debit to realisation account 12,000, बाकी जो उसमें बचा 18,000 उसको ट्रांसफर करोगे पार्टनर्स में 2:1 में, ठीक है। अब ये था workmen compensation fund. अब है investment fluctuation fund, investment fluctuation fund, ठीक है। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अब खुश हो ना? पहले बोल रहे थे सर न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल करा लो, न्यूमेरिकल करा लो, अब तो मैं करा रहा हूं न्यूमेरिकल। अब एक एक इलस्ट्रेशन में डिस्कस कर रहा हूं, हालांकि बहुत सारी इलस्ट्रेशन मुझे लग रहा है कि अगर ये इनके बारे में बताऊंगा भी नहीं तो बच्चे खुद ही कर पाएंगे। चलो कोई बात नहीं, वो भी मैं करा रहा हूं, अब खुश हो जाओ, ठीक है। Treatment of investment fluctuation fund, Treatment of investment fluctuation fund. देखो बेटा मैं एक चीज बताता हूं तुम्हें, मैंने ये बोला भी है, आज थोड़ा सा और बोलता हूं कि अगर तुम्हें अपनी अकाउंटिंग स्ट्रॉन्ग करनी है, अकाउंटिंग का कोई भी सब्जेक्ट में आपको अगर एक्सपर्टीज लेने हैं तो आप क्या करो, कंसेप्चुअल क्लैरिटी पे फोकस करो, सिर्फ कंसेप्ट्स पे जाओ, किसी भी चीज को समझ लो, उसका A to Z समझने की कोशिश करो, वो चीज क्या है, कहां से आ गई है, क्या इंपैक्ट होता है उसका, उसको पहले विजुअलाइज करने की कोशिश करो, उसको वहां से अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो। फिर जर्नल एंट्री तो 2 मिनट का काम है, जर्नल एंट्री सिर्फ 2 मिनट का काम है। कब? अगर तुम्हें पहले समझ आएगा वो सारी चीज क्या है। तो ऐसे ही मत रट्टा याद रखो कि इन्वेस्टमेंट ये मत रखो workmen compensation fund में जो लाइबिलिटी होती है उसको उधर ही रखते हैं, उसको realisation account में लेते हैं, बाकी वो पार्टनर्स के अकाउंट में, ऐसा नहीं, बल्कि विजुअलाइज करो भाई ये तो फंड कहाँ से आ गया था, तो अब इसकी जरूरत नहीं है तो पार्टनर्स के अकाउंट में जाएगा। उसके बाद जर्नल एंट्री करो। जर्नल एंट्री को याद मत रखो, लॉजिक को याद रखो। उसके लिए जरूरी है कि तुम कंसेप्ट को समझ लो। इसी तरीके से कुछ भी करना हो तुम्हें, उस चीज को कंसेप्चुअली अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो। वंस तुम्हें कंसेप्चुअली अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा ना, तो फिर जाके वो भूलेगा नहीं। जनरल एंट्री जुबानी याद रखो तो वो हो सकता है कल भूल जाओगे, ठीक है। तो यहां मैं क्यों बोल रहा हूं, तो जैसे इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड है, तो मैं इसकी अभी जर्नल एंट्री बताऊंगा क्या करना है। तो आपको जर्नल एंट्री याद नहीं रखनी है, आपने इसका लॉजिक याद रखना है। आपको समझना चाहिए पहले कि इन्वेस्टमेंट क्या होता है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन क्या होता है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड क्या होता है। जब आप इस चीज को अच्छे से समझोगे तब आपको इसकी अकाउंटिंग एंट्री करनी है Dissolution के वक्त क्या कभी भी करनी होगी तो आपको आएगी, क्योंकि आपको लॉजिकली समझना है क्या चीज है, इंपैक्ट क्या होगा और उसकी अकाउंटिंग क्या होगी। इन्वेस्टमेंट क्या होता है सर? इन्वेस्टमेंट होता है अगर हमने कहीं पे पैसा लगा दिया है, इन्वेस्ट कर दिया है बिजनेस ने, तो उसको इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। सपोज ये जो बिजनेस था A and B company जो था, partnership firm, by company I mean A and B का कंपनी, A and B firm जो थी, ठीक है, इनकी बैलेंस शीट में ना इन्वेस्टमेंट नाम से कुछ आ रहा है, इन्वेस्टमेंट्स 50,000, ठीक है। मतलब इन्होंने क्या किया है, इन्होंने फिक्स्ड एसेट में कुछ पैसा लगा दिया है, इनके पास स्टॉक है, इनके पास डेटर है। अब इन्होंने ना इन्वेस्टमेंट भी कर दी थी, इनके पास लगा था कि फर्म से पैसा अच्छा कमा रहे हैं हम और ज्यादा जरूरत नहीं है बिजनेस में, तो हम कहीं पे लगा लेते हैं पैसा। सपोज इन्होंने शेयर्स में पैसा लगा दिया था, क्या लगाया था, शेयर्स में या डिबेंचर्स में, कहीं पे भी पैसा लगाया था, तो उसको बोलते हैं इन्वेस्टमेंट। या उन्होंने एफडी कर दी थी, that is the investment. Suppose इन्होंने एफडी कर दी थी, that is investment, ठीक है। तो इस इन्वेस्टमेंट से इनको क्या आता है, या तो इनसे इनकम आएगी, अगर डिबेंचर्स हो तो आपको रेकरिंग नेचर का ये आएगा, डिबेंचर इंटरेस्ट आएगा। अगर आपने एफडी कर दिया तो आपको इंटरेस्ट आएगा, अगर आपने शेयर्स दिए आपको डिविडेंड आएगा, या आपने ऐसे ही रखा है कि ठीक है ज़मीन लेके रखी और वहां से क्या होगा फिर इसकी वैल्यू बढ़ेगी जिसको हम कैपिटल एप्रिसिएशन बोलो, तो आपका फायदा हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं इन्वेस्टमेंट। आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया, बट यहां तो है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड। अगर आपने कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट ली है जिसका वैल्यू फ्लक्चुएट होता है, जिसका वैल्यू फ्लक्चुएट होता है, तो आप क्या करते हो, अगर सपोज ये इन्वेस्टमेंट 50,000 की है, आपने 50,000 में इन्वेस्टमेंट कर दिया था, सपोज शेयर्स में इन्वेस्ट किया है, और एक साल बाद आपको लगता है कि ये इन्वेस्टमेंट का वैल्यू गिरेगा, ये इन्वेस्टमेंट अब 49,000 की है सपोज, तो आपके पास तरीका क्या है, आप इन्वेस्टमेंट को बोलोगे हम कॉस्ट और एनआरवी पे दिखाएंगे, कॉस्ट 50,000 और एनआरवी 49,000 है सर, इसको 1,000 रुपया कम करेंगे, तो आप कर सकते हो entry profit and loss account debit to investment, ये कर सकते हो। सर इन्वेस्टमेंट को हम फेयर वैल्यू पे दिखाएंगे, हम इसको डेबिट करेंगे 1000 से और वो 1000 का लॉस भी करेंगे, loss on the value of investment debited. तो हमने क्या किया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट कर दिया और इन्वेस्टमेंट को क्रेडिट कर दिया 1000 रुपये से। अब इन्वेस्टमेंट आएगी 49,000 की, ठीक है, ये ऐसे हो जाएगा। बट फिर आप बोलते हो कि नहीं सर हम ना इन्वेस्टमेंट को कॉस्ट पर ही दिखाना चाहते हैं, क्योंकि there is a cost concept कि इन्वेस्टमेंट चीज़ों को हम उनकी कॉस्ट पर ही दिखाते हैं, तो हम इसको ना 50,000 पे दिखाएंगे। तो हम क्या करते हैं, हम एक प्रॉफिट में से तो कम करेंगे, इस साल का लॉस बुक कर रहे हैं हम 1000 रुपया, बट हम क्या करते हैं, हमें लगता है कि इस साल कम हो रहा है, अगले साल ज्यादा होगा, तो इस इन्वेस्टमेंट को छेड़ना वेड़ना तो हमें पता नहीं चलेगा लास्ट में कि हमने इन्वेस्टमेंट कितने में परचेस कर दी। हम इसको 50,000 रुपये रख रहे हैं, हम एक फंड क्रिएट करते हैं, उसका नाम रखते हैं इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड। क्या रखते हैं, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड। तो तुम लोगों ने एंट्री क्या कर दी, profit and loss account debit to investment fluctuation fund 1000 रुपया। अगले साल सपोज और ये इन्वेस्टमेंट 1000 से गिर गई, तो अगले साल क्या एंट्री हो जाएगी, profit and loss account debit to investment fluctuation fund 1000। उसके बाद क्या हो गया, अब वैल्यू बढ़ गया, सपोज 200 वैल्यू बढ़ गया, अब मतलब अब टोटल कितना था, पहले 50,000 था, फिर 49,000 का, फिर 48,000, अब सपोज 48,500 वैल्यू है, तो एंट्री क्या हो जाएगी, अब तुम वापस क्या करोगे, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड को कम करोगे, IFF कितनी जरूरत है, आप 1500 की जरूरत है, तो इसको डेबिट करोगे 500 to profit and loss account, to profit and loss account 500। मतलब फिर जो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कम होती है तो हम इसी से एडजस्ट करते हैं। तो अब क्या देखोगे, जिस दिन Dissolution हो गया, जिस दिन Dissolution हो गया, अब उस दिन कहानी इस तरह से है कि हमने हर साल जो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन में ट्रांसफर कर दिया था या कुछ एडजस्टमेंट कर दी थी, फाइनली मुझे इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड आ रहा है, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड आ रहा है 1500।
ये आ रहा है, this is investment fluctuation fund. अब तुम बोलोगे कि इसको क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड को क्या करोगे, इस इन्वेस्टमेंट को क्या करते हो तुम? सर रियलाइजेशन है तो हम सारे एसेट्स और लायबिलिटी को क्या लेते हैं, realisation account में लेते हैं। तो सर हम इस इन्वेस्टमेंट को realisation account में लेते हैं, वेरी गुड, ये मेरे पास realisation account है। तो सर हम क्या करते हैं, realisation account debit to investment जिसकी कॉस्ट मेरी 50,000 है। ये हो गया खत्म, फिक्स एसेट भी चला गया, स्टॉक भी चला गया, वो भी चला गया, ठीक है। अब तुम्हारे पास ये जो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड है 1500 का, अब this is जो आपने इसके लिए कंटेक्स्ट में रखा था, तो एक तरीका है तुम बोलोगे इस इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड की जरूरत नहीं है, तुम इसको डायरेक्टली पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में लोगे, ठीक है, वो भी एक तरीका है। बट ऐसा भी तरीका है क्योंकि जैसे याद जब मेरे पास डेटर था, डेटर जब मेरे पास डेटर था, यहाँ पे डेटर था और क्या था मेरे पास, provision for debtor, provision for doubtful debt, provision doubtful debt क्या था, क्रेडिट बैलेंस, वो तो मैं सिर्फ प्रोविजन इधर दिखाता हूँ प्रोविजन, बट जब मैं लेस करता हूँ it mean इसका क्रेडिट बैलेंस है डीडी। तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट को क्या करते थे सर, हम इसको भी कहां पे लेते थे, रियलाइजेशन अकाउंट में लेते थे, लेते थे या नहीं लेते थे? हम प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स को कहां लेते थे, जो वो 500 का था उसको भी कहां लेते थे, यहां लेते थे, यहां पे डेटर लेते थे, लेते थे कि नहीं लेते थे? डेटर तो एक तरफ से लेते थे और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट को भी इस तरह से लेते थे, फिर बोलते थे नेट में ये 20,000 आया, फिर देखेंगे कितना पैसा आ गया। उसी तरह से हम इन्वेस्टमेंट को 50,000 लेंगे और इन्वेस्टमेंट का IFF credit है इसको डेबिट करेंगे तो IFF को भी हम realisation account में लेंगे, क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट के साथ ही है, इसको हम डायरेक्टली क्या करेंगे, हम इसको PNL partners में नहीं लेंगे, वैसे भी लेंगे तब भी कोई फर्क नहीं आएगा। IFF account debit to A to B C। फिर क्या होगा, सपोज ये 50,000 का है और 1500 हमने इसमें से ऑलरेडी अभी तक एडजस्ट किया था, नेट हमारा ये आएगा 48,500। फिर देखेंगे 48,500 को कितने में बेच दिया, सपोज ये 50,000 में बेच दिया तो क्या हो जाएगा फिर, बाय कैश 50,000। सपोज वो 48,000 में तो क्या हो जाएगा, बाय कैश 48,000। तो अल्टीमेटली जितना भी लॉस है प्रॉफिट हो जाएगा। सपोज ये होगा, अब ये 50,000 था, ये 48,000 हो गया और प्लस 1,500 हो गया, ये 49,500 हो गया, डेबिट 50 हो गया, क्रेडिट 49 था, तो 500 का लॉस हो गया। अब ऐसे नहीं करते तो क्या करते सर, IFF को डायरेक्टली पार्टनर्स में लेते तो 1500 का फायदा दे दिया उनको, यहाँ पे लॉस कितना आएगा फिर 50 और 48, 2000 का लॉस होगा। तो यहाँ पे 2000 का लॉस होगा वो पार्टनर में जाएगा और वहां पे 1500 का प्रॉफिट पार्टनर में जाएगा, या नेट करके 500 का लॉस होगा वो भी पार्टनर में जाएगा। तो हम क्रक्स में क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट को भी रियलाइजेशन अकाउंट में लेंगे, IFF को भी realisation account में लेंगे, डेटर को भी realisation account में लेंगे, डेटर के अगेंस्ट में जो प्रोविजन किया था उसको भी लेंगे। तो क्रक्स में बोलता हूं, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड क्या है, इन्वेस्टमेंट की थी आपने तो उसमें वैल्यू कम हो सकता है, कम होता है, उसके लिए हम इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड क्रिएट करते हैं। हम इस इन्वेस्टमेंट को कॉस्ट से लेस नहीं करते हैं, जैसे हम डेटर को भी लेस नहीं करते हैं। इसी तरह से फिर जब Dissolution होता है, डेटर को हम क्या करते हैं, realisation account में लेते हैं, डेटर के अगेंस्ट में जो प्रोविजन किया था उसको भी realisation account में। इसी तरीके से समझ लो IFF is the provision for the investment, investment को भी हम realisation account में ले जाएंगे और IFF को भी हम रियलाइज अकाउंट में ले जाएंगे। बट मैं बोलता हूँ अगर ऐसा नहीं भी किया, IFF का तुम बोलोगे कि सर अब इस IFF की जरूरत है नहीं, अब जो लॉस एंड फायदा होगा वो तो रियलाइज अकाउंट में आएगा, IFF को तुम डायरेक्टली पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में लोगे तब भी आंसर ठीक होगा, प्रोविजन को भी डायरेक्टली पार्टनर्स अकाउंट में लोगे तब भी आंसर ठीक आएगा, कोई बात नहीं है, क्योंकि ये कोई तीर नहीं है, कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज़ नहीं है, बेसिक बेसिक मैथ्स है, ठीक है। तुम यहाँ पे डेबिट कर रहे हो, वहाँ पे क्रेडिट कर रहे हो, बात एक ही है। बट सिंप्लिसिटी के लिए हम बोलेंगे जिस तरह से डेटर और डेटर का प्रोविजन रियलाइज अकाउंट में होता है, इस तरह इन्वेस्टमेंट और इन्वेस्टमेंट का प्रोविजन जो IFF के नाम से होता है उसको भी हम क्या करेंगे, हम रियलाइज अकाउंट में लेंगे। बट जो अभी मैंने क्या बोला था, अभी जो मैंने बोला था इससे पहले मैंने बोला था एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स, तो ये यहाँ पे समझना है accumulated profit is different thing, IFF is different thing, ठीक है। हालांकि दोनों PNL से निकले होते हैं, बट IFF investment के लिए निकला होता है, तो हम इसको रियलाइज अकाउंट में लेंगे, बाद में इंपैक्ट वही आ जाएगा बेटा, ठीक है। हमें अभी क्या करना है, अकाउंट्स को खत्म करना है। तो ये IFF हो गया, IFF हो सकता है, और क्या हो सकता है, ट्रीटमेंट ऑफ provident fund. तो तुम्हें बेसिकली ये टर्म्स ना सीखनी पड़ेगी क्या है, तभी जाकर तुम्हें क्लैरिटी आ जाएगी। अब तुमने सीखा IFF क्या है, IFF जब तुमने सीख लिया तुम कुछ भी अकाउंटिंग कर सकते हो, तुम पार्टनर कैपिटल अकाउंट में ले लो, तुम रियलाइज अकाउंट में ले लो, कुछ भी तरीके से करो तो आंसर ठीक आ जाएगा, कोई घबराने की बात नहीं। बट जब तुमने समझा कि इसका नेचर क्या है, इसका इंपैक्ट क्या है, इसी तरह से provident fund को समझ लो क्या होता है। provident fund क्या होता है, अब तुम फर्म की बैलेंस शीट देख रहे हो और बैलेंस शीट में इनकी लायबिलिटी साइड से provident fund आएगा। provident fund क्या है सर, जो एम्प्लॉयज होते हैं उनका provident fund काटते हैं, काटते हैं नहीं काटते? जो एम्प्लॉयर होता है, अगर आपके पेरेंट्स जॉब करते हैं तो उनका PF कटता है, तो क्या आता है, सैलरी में से कुछ परसेंट, 10-12% एम्प्लॉयर इनकी सैलरी से काटता है और इनके PF में जमा करता है ताकि ये उनके रिटायरमेंट में काम आ जाएगा, ठीक है। तो अगर मेरी partnership फर्म में, मेरी और ए और बी की partnership फर्म में हमारे एम्प्लॉयज है, तो हमें एज पर PF rules उनका PF काटना है, हमने उनका PF काट लिया। अब हमने उनका PF काट लिया और हमने एंट्री क्या की होगी, उनकी सैलरी तो पूरी बुक एंट्री की होगी, तो हमने क्या होगा, सैलरी अकाउंट डेबिट किया होगा, ठीक है, टू the employees, उनके अकाउंट में क्रेडिट किया होगा, ठीक है। जब हमने सैलरी दी होगी तो हमने एंट्री क्या की होगी, जब हम सैलरी देते हैं पार्टनर्स को तो हम एंट्री पार्टनर्स को नहीं सॉरी एम्प्लॉयज को, हम एंट्री क्या करते हैं, सैलरी का खर्चा बुक करते हैं, salary account debit to employee. Suppose 10,000 का सैलरी मैंने उनको दे दिया, तो मैं सैलरी का खर्चा कितना बुक करूंगा, 10,000, और एम्प्लॉय को कितना करूंगा क्रेडिट, 10,000। बट एम्प्लॉय को जब देने की बात आएगी मैं एम्प्लॉय को 10 नहीं दूंगा, मैं एम्प्लॉय अकाउंट डेबिट करता हूँ 10,000, उसको कैश दे रहा हूँ 9,000 टू provident fund payable, ये मैं उसके बेसिस पे ब्याह पे जमा कर रहा हूँ, तो ये मेरी लाइबिलिटी है। समझ आई बात? एम्प्लॉय की सैलरी मेरी 10,000 की थी, बट मैंने उसको 10,000 नहीं दिया, मैंने उसको 9,000 ही दे दिया, क्योंकि उसका PF काटा मैंने 1,000 रुपये, जो मैं इसके PF account में जमा करूंगा, तो this is my liability. अब जिस दिन Dissolution हो गया, Dissolution में यहाँ पे provident fund पड़ा हुआ है 10,000 रुपया, मतलब ये एक एम्प्लॉय का, इसी तरह से बाकी एम्प्लॉयज का है, तो this is my liability, this is my Liability, this is the liability of the business. तो लायबिलिटी को कहाँ लोगे सर, इसको हम रियलाइज अकाउंट में लेते हैं। तो ये इसका क्रेडिट बैलेंस है, इसको क्या करोगे, डेबिट। सर एंट्री हो जाएगी PF account debit to realisation account, ठीक है, 10,000। और फिर जब इस पीएफ के पैसे को तुम गवर्नमेंट में जमा करोगे तब एंट्री करोगे realisation account debit to cash 10,000। समझ आई बात? तो provident fund को अपना एक्यूमुलेटेड फंड या प्रॉफिट नहीं समझ लो, provident fund हमने एम्प्लॉइज की सैलरी से काटा होता है जिसको हमें गवर्नमेंट में जमा करता है। तो this is our liability, liability will go to the realise account, the entry will be PF account debit to realise account 10,000, और फिर रियलाइज अकाउंट को डेबिट करके टू कैश करेंगे 10,000। ठीक है, समझ आई बात? बहुत आसान है बेटा, बहुत आसान है। ये हो गया provident fund. थक मत गए? थक गए क्या? नहीं सर हम तो नहीं थके, आप भी नहीं थके बोलते हुए तो हम कहाँ थकेंगे, हमें तो सिर्फ सुनना है और तो कुछ करना ही नहीं है। कंसेप्ट तो इतने आसानी से दिमाग में जा रहे हैं। ठीक, अब करेंगे 44 मिनट से मैं कंटिन्यूअसली पढ़ा रहा हूँ अभी तक, ठीक है। अब करेंगे ट्रीटमेंट ऑफ partners loan. अब थोड़ा डिफरेंट लेते हैं। अगर पार्टनर का लोन होगा, ये मत समझ लो यार Dissolution बहुत टफ है, इतने सारे कंसेप्ट है, कुछ नहीं है यार, बहुत आसान है। ये अब आ रहे हैं तो ऐसे ही डिस्कस कर रहे हैं, बुक ने डाल दिया तो हम भी डिस्कस कर रहे हैं। एक क्वेश्चन आएगा खुद ही लॉजिकली समझ आएगा क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है, घबराओ मत। पार्टनर का लोन अगर होगा, मतलब तुम्हारी बैलेंस शीट है, अगेन तुम्हारी पार्टनरशिप जो तुम्हारी बैलेंस शीट है वहां पे पार्टनर्स लोन आ रहा है, पार्टनर का लोन आ रहा है 10,000, ठीक है, ये बैलेंस शीट में है। एक तो पार्टनर की कैपिटल है, पार्टनर की कैपिटल को कहाँ लोगे, पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में लोगे, और एसेट्स और लायबिलिटीज जो है टुवर्ड्स आउटसाइडर्स वो तुम कहाँ लोगे, रियलाइजेशन। अब जो पार्टनर्स लोन है इसको हम रियलाइजेशन अकाउंट में नहीं लेते, इसको हम डायरेक्टली पे करते हैं। क्या करते हैं, पार्टनर का लोन है इसको रियलाइज अकाउंट, क्योंकि it is not something which has to be realised ना टू the outsiders. तो रियलाइज अकाउंट में हम क्या करते हैं, एसेट को लेते हैं क्योंकि उनको रियलाइज करके और थर्ड आउटसाइडर्स को पे करना है, तो आउटसाइडर्स की जितनी भी लायबिलिटी है उनको हम रियलाइज अकाउंट में लेंगे, ठीक है। तो अगर पार्टनर का लोन है, पार्टनर का लोन है तो उसको हम रियलाइज अकाउंट में नहीं लेते, उसको हम सेटल करते हैं outside realise account, settle outside realisation account, ठीक है। तो इसको रियलाइज अकाउंट में नहीं लेते, ये पार्टनर का लोन है। अब अगर पार्टनर की बीवी का लोन है, पार्टनर की बीवी will be third person, partner की बीवी will be third person, तो पार्टनर की बीवी का लोन है, एज वाइफ लोन होगा तो वो रियलाइज अकाउंट में जाएगा और वहां पे फिर उसको पे करेंगे। Simple like creditors by A's wife loan account, और यहां से जब उसको पे करेंगे realise account debit to cash 10,000। अगर पार्टनर का लोन है, देखो पार्टनर का लोन है तो इसको हम रियलाइज अकाउंट में नहीं लेते, हम सीधे एंट्री करेंगे partners loan account debit to cash. खत्म करना है ना तो खत्म कर लेते हैं, partners loan account debit 10,000 to cash.
बट इसको हम रियलाइज अकाउंट में इसलिए नहीं लेते हैं क्योंकि मैंने जो तुम्हें प्रोसीजर बताया था रियलाइज अकाउंट, उसमें बोला था सबसे हम क्या करेंगे, एसेट्स को रियलाइज करेंगे, रियलाइज एक्सपेंस करेंगे, जो आउटसाइडर्स हैं उनको पे करेंगे, उसके बाद पार्टनर, मतलब जो हमने ये भी नहीं पढ़ा था कि एसेट्स का ट्रीटमेंट क्या होगा, सेक्शन 48B में पढ़ा था ट्रीटमेंट ऑफ एसेट्स, उसमें लिखा था सबसे पहले क्या करोगे, एसेट्स को थर्ड पार्टीज जो लाइबिलिटीज है उनको पे करोगे, उसके बाद वो पैसा बचेगा पार्टनर का लोन पे करोगे। तो जब लाइन लगेगी पैसा लेने की, पार्टनर भी रहेगा, पार्टनर का कैपिटल भी है, पार्टनर का लोन भी है और आउटसाइडर्स भी है, सबसे पहले लाइन में कौन रहेगा? जब विजुअलाइज करने की कोशिश करो कि फर्म का बंटवारा हो रहा है तो ये बेची जा रही है, वहां से जो कैश आएगा किनको मिलेगा सर, जो जो जिन जिन का हिस्सा है लाइबिलिटी साइड में वो सारे आएंगे सर, बैंक वाले आ रहे हैं, क्रेडिटर्स आ रहे हैं, अनसिक्योर्ड लोन वाले आ रहे हैं, ठीक है, वो भी आ रहे हैं, इसकी बीवी आ रही है क्योंकि उसने भी लोन दिया वो भी आ रही है, पार्टनर बोल रहा है मेरा भी लोन है, पार्टनर बोल रहा है मेरा भी कैपिटल है, तो सबकी लाइन लगेगी। सबसे पहले कौन रहेंगे, आउटसाइडर्स, जो क्रेडिटर्स है, जो बैंक है वो रहेंगे। उसके बाद कौन रहेंगे, पार्टनर की बीवी रहेगी क्योंकि वो भी आउटसाइडर है। उसके बाद कौन रहेगा, पार्टनर एज अ लोन जो होगा वो रहेगा। तो इसी तरीके से हम बोल रहे हैं रियलाइज अकाउंट में वो आउटसाइडर लाइबिलिटी रहेगा, उसके बाद अगर कुछ पैसा बचा तो पार्टनर का लोन है, पार्टनर को पे करेंगे, ठीक है। तो एंट्री हो जाएगी partners loan account of cash. एक ये हो गया। अगर हमने बोला कि नहीं यार अभी तो पार्टनर्स को कैपिटल का भी पैसा मिलना है, तो हम क्या करेंगे, इसको कैश नहीं देंगे, हम इसकी कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे, तब एंट्री क्या हो जाएगी, डिपेंड करेगा पार्टनर्स बीच में क्या एग्रीमेंट होगा। अगर हमने बोला कि हम क्या करेंगे, हम इसके लोन कैपिटल में ट्रांसफर करेंगे, तो इस पार्टनर की कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा, बाद में फिर एक साथ ले जाएगा जितना पैसा हो जाएगा, ठीक है। या तो तुम इसको अगर डिपेंड करेगा तुम्हारे बीच क्या एग्रीमेंट होगा। अगर पार्टनर बोलेगा नहीं यार लोन का पैसा मुझे कैश में दे दो, बाकी कैपिटल का जो होगा वो देखा जाएगा, ये इसको अभी खत्म कर लो, तो एंट्री करोगे partners capital account debit to cash, sorry partners loan account debit to cash, तो लोन अकाउंट खत्म, कैश से चला जाएगा। और नहीं तो अगर पार्टनर रेडी है मानने के लिए तो इसको पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करते हो, ठीक है। बट ख्याल यहाँ पे रखना है, पार्टनर का लोन हमने रियलाइजेशन अकाउंट में नहीं लेना है क्योंकि ये आउटसाइडर नहीं है, ये इनसाइडर है, तो इसके लोन को हम अलग से खत्म करेंगे, पहले बाकी आउटसाइडर को खत्म करेंगे, उसके बाद जो पैसा बचेगा पार्टनर का लोन देंगे, उसके बाद कैपिटल अकाउंट बनाएंगे, ठीक है। तो पार्टनर के लोन को हम आउटसाइड रियलाइजेशन अकाउंट खत्म करते हैं, ठीक है। अब इलस्ट्रेशन 7 को देखो, वो तुम खुद कर लो। Treatment of loan given by partner, अगर ये पार्टनर का पे कर दिया या उसके इसने बोला इस लोन अकाउंट बट इसका कैपिटल अकाउंट, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। अब हम ब्रेक लेते हैं, ठीक है, 10-15 मिनट का ब्रेक लेते हैं, क्योंकि मैं कंटिन्यूसली 50 मिनट से पढ़ा रहा हूँ, मैं थोड़ा सा थक गया, मैं पानी वानी पी लेता हूँ, और उसके बाद हम और 5-6 चीज़ें डिस्कस करेंगे, और ज़्यादा नहीं 2-3 चीज़ें डिस्कस करेंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि लेक्चर का ड्यूरेशन ज़्यादा हो जाएगा, तो 2-3 कंसेप्ट्स और डिस्कस करेंगे। उसके बाद मैं कुछ होमवर्क तुम्हें दूंगा, तो वो तुम लोगों को करना है, और अगले लेक्चर में फिर और चीज़ें करेंगे, और फिर रियलाइज अकाउंट वो सारे चीज़ हम सीखेंगे बनाना, ठीक है। तो अभी 5-10 मिनट का ब्रेक लेते हैं, ठीक है।
Welcome back. इस ब्रेक से पहले हम क्या कर रहे थे, स्पेशल ट्रांजैक्शंस का सीख रहे थे कि उनका क्या ट्रीटमेंट होगा। उसी सिलसिले में हम देखेंगे अभी कि एसेट्स एंड लायबिलिटीज अगर पार्टनर्स टेक ओवर करेंगे तो क्या एंट्री हो जाएगी। देखो क्रक्स यही है, हमने सारी एसेट्स और सारी लायबिलिटीज को रियलाइज अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया। अब जो पैसा आएगा रियलाइज अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, जो पैसा जाएगा रियलाइज अकाउंट से क्रेडिट हो जाएगा। कैश आएगा तो कैश डेबिट होगा, कोई पार्टनर लेगा तो पार्टनर के कैपिटल अकाउंट को डेबिट करेंगे। बस वही दो एंगल्स है, रियलाइज अकाउंट में क्या होगा और कॉरस्पॉन्डिंग या तो कैश होगा या तो पार्टनर होगा, ठीक है। उसी तरीके से देखेंगे तो तुम लोग इलस्ट्रेशन नंबर 8 देख लो, इलस्ट्रेशन नंबर 8 देख लो, तो उसी से ये सारा चीज कवर करेंगे, ठीक है। ये कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा with the help of illustration. और उसके बाद हम इलस्ट्रेशन नंबर 9 Dissolution के वक्त क्या क्या जर्नल एंट्रीज होती है वो करेंगे, ठीक है। इतना हम करेंगे आज, ठीक है। Treatment of assets and liability take over, pass journal entries on the dissolution of a firm in Jammu, assuming the assets and liabilities have been transferred to realized account. मतलब assets and liabilities तुमने realized account में ट्रांसफर करती है, तुम्हारे जो बुक्स में आप कोई एसेट या लायबिलिटी नहीं बचा, जो है फिजिकली एसेट और लायबिलिटी है, बट बुक्स में कोई एसेट और लायबिलिटी नहीं है, वो तुमने रियलाइज अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया है। अब तुम जर्नल एंट्रीज बता दो। पहली चीज, स्टॉक्स बुक वैल्यू 15,000, स्टॉक जिसका बुक वैल्यू है 15,000, taken over by partner B, taken by B for agreed value of 13,000। तो हमारे पास जो स्टॉक था, स्टॉक उसकी वैल्यू थी 15,000, मतलब जो मेरे पास बैलेंस शीट में स्टॉक आ रहा था वो 15,000 था। और 15,000 को क्या हुआ, अब बी बोल रहा है कि मैं इसको 13,000 में लूंगा। अब तुम बता दो इसकी एंट्री क्या होगी। सर इस 15,000 को हमने क्या किया है, हमने तो उसको रियलाइज अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया है। हमने realisation account डेबिट, अगर मैं यहाँ पे realisation account बनाऊंगा, ठीक है, मैं थोड़ा इसको इधर लिखता हूँ, चलो ये तो तुमने देख लिया क्या है। मैं यहाँ पे realisation account बनाता हूँ, ठीक है, सिर्फ जनरल एंट्री करनी है, मैं दिखाऊंगा अभी तक क्या हुआ है। अभी तक ये हुआ है, ये realisation account है, तुमने टू स्टॉक किया है, ये तुमने किया है, ये नहीं करनी है तुम्हें अभी, ये स्टॉक तुमने किया है 15,000। अब इस स्टॉक को क्या बोल रहा है, अगर तुम मार्केट में बेचते तुम्हें कैश आता, तुम एंट्री क्या करते सर, हम एंट्री करते cash account debit, cash account debit to realisation account, ये एंट्री करते तुम, जितना भी वो आता, सपोज 15,000 आता है। बट यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कैश नहीं आ रहा है, यहाँ पे सर ये पार्टनर बी ले रहा है। कितने में ले रहा है सर, बी इसको 13,000 में ले रहा है। कोई बात नहीं है, हमने एग्री कर दिया ना, बाकी पार्टनर्स ने भी एग्री कर दिया, ए ने भी एग्री कर दिया, ए ने भी एग्री कर दिया, बी ने भी एग्री कर दिया, ठीक है।
और सी ने भी एग्री कर दिया, तो कितने में एग्री कर दिया, 13,000। तो एंट्री क्या हो जाएगी, अगर इसको बेच दे तो एंट्री होता है cash account debit to realise account 13,000, पर यहाँ पे पार्टनर बी ले रहा है तो एंट्री क्या करेंगे, partner B's capital account debit to realise account. तो एंट्री क्या आ गई, सिर्फ तुम्हें एक एंट्री करनी है, तुम्हें सिर्फ इसकी जर्नल एंट्री करनी है, ये जर्नल एंट्री तुम्हें नहीं करनी है क्योंकि ये हो गया, मैं दिखा रहा हूँ क्या हुआ है अभी तक। तुम्हें एक एंट्री करनी है, तो एंट्री अकाउंट में एंट्री नहीं कर रहा हूँ मैं, बाहर एंट्री कर रहा हूँ। तो एंट्री हो जाएगी, कैश नहीं आ रहा है, B's capital account debit to realisation account, ठीक है, ये एंट्री हो जाएगी 13,000, ठीक है। और उसके बाद अगर लेजर में डालेंगे हम तो इस तरह से आएगा, realisation account credit by B's capital account, by B's capital account 13,000। But तुम्हें सिर्फ जर्नल एंट्री पूछा है तो जर्नल एंट्री हो जाएगी B's capital account debit to realise account 13,000, ठीक है। और रियलाइज अकाउंट में ऐसे आएगा, तुम्हें सिर्फ जर्नल एंट्री करना है, ठीक है, बट मैं विजुअलाइज कराने की कोशिश कर रहा हूँ। दूसरी चीज, debtors rupees 10,000, debtors rupees 10,000 are taken over by partner A at 9,000। Debtor 10,000 के है, क्या है डेटर 10,000 के, तो तुमने क्या किया होगा, ये एंट्री तो तुमने की होगी, रियलाइज अकाउंट डेबिट डेटर 10,000, ये तुमने किया क्योंकि इसने बोला है assume assets and liabilities have been transport to realise. अब 10,000 के डेटर है, ए बोल रहा है कि ये डेटर तुम मुझे दे दो, मैं तुम्हें 9,000 दूंगा, मतलब मैं इनसे पैसे वसूल करूंगा, एज्यूमिंग कि 1,000 का बैड डेट होगा और इनसे पैसे वसूल करना मेरा काम है, तुम मुझे 9,000 रुपया मैं ये डेटर्स को दे दो। तो हम क्या बोलेंगे भाई 10,000 9,000 दे दे कैश। अगर वो कैश देगा तो एंट्री क्या हो जाएगी, cash account debit to realise account, but वो कैश नहीं देगा तो हम क्या करेंगे, उसके कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे। तो एंट्री क्या होगा, A's capital account debit to realise account 9,000, क्योंकि बुक वैल्यू ना अब मैटर नहीं करता है, क्योंकि तुमने बुक्स में उसको खत्म ही कर दिया, उसका बुक वैल्यू 10,000 15,000 वो बिल्कुल मैटर नहीं कर रहा है आप प्रॉफिट लॉस निकालने के लिए, क्योंकि तुमने उसको रियलाइज अकाउंट में ले लिया। यहाँ पे 10,000 लिया है, यहाँ पे 9,000 की एंट्री करोगे तो एंट्री हो जाएगी realise cash B's capital account debit, यहाँ पे A's capital account debit to realise account 9,000। तो यहाँ पे 10,000 का तो 1,000 का लॉस ऑटोमेटिकली फर्म में जाएगा, ठीक है। Creditors 25,000 will be paid by A at an agreed value of 21,000। अब क्रेडिटर 25,000 वो तो हो गया खत्म, अब ए बोल रहा है कि मैं दूंगा इनको खुद ही, कितने में, 21,000 में, तो एग्रीड वैल्यू 21,000 हो गया, तो ए को कितना क्रेडिट करेंगे, 21,000। तो एंट्री क्या हो जाएगी, realise account debit to A's capital account 21,000, क्योंकि यहाँ पे डिसाइड हो गया कि हम इसको 21,000 देंगे, बाकी इसको वहां पे 15,000 ही क्यों ना देना पड़े, 16,000 ही, हम क्रेडिटर्स को बोलेंगे भाई हमसे पैसा नहीं लेना फर्म से, ए तो ए से पैसा लेना, हमने ए को इसका क्रेडिट दिया। ए को कितना क्रेडिट दिया, ए ने बोला 21,000 में सारे क्रेडिटर्स को लूंगा, वो 25,000 के, बट वो ले रहा है 21,000 में, ठीक है, उसको लगता है मैं 19,000 में ही सेटल कर दूंगा, ठीक है। तो एंट्री क्या हो जाएगी, Realisation account debit to A's capital account. Creditor को क्यों डेबिट नहीं करेंगे, क्योंकि सर क्रेडिटर को हमने खत्म कर दिया, क्रेडिटर नाम का कुछ चीज हमारे बुक्स में नहीं है, हमारे पास रियलाइज अकाउंट है, तो रियलाइज अकाउंट को डेबिट करेंगे। 21,000 में नेट सेटल कर रहे हैं तो वो कैश नहीं हो जाएगा, realisation account debit to cash नहीं होगा, realisation account debit to A's capital account होगा। और Part 4, bills payable 3000 will be met by partner B। तुम्हारे पास बिल्स पेएबल थे, अगेन तुम्हारी लायबिलिटी, बिल्स रिसीवेबल मतलब तुम्हारे डेटर ने तुम्हें बिल रिसीवेबल दे दिया, और बिल्स पेएबल मतलब तुमने क्रेडिटर्स को बिल्स पेएबल दिया। अब क्रेडिटर नहीं है, बिल्स पेएबल है, you have to pay the bills जिनका वैल्यू है 3000। अब बी बोल रहा है कि ये इनको मैं खुद ही पे करूंगा, ठीक है। बिल्स पेएबल तो मेरा खत्म हो गया, अब 3000 की लायबिलिटी होती तो एंट्री होता है realisation account debit to cash 3000। अब कैश नहीं हो जाएगा, बी खुद ही देगा, तो हम बी के कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करेंगे, तो एंट्री हो जाएगी realisation account debit to B's capital account 9000 3000, ठीक है। तो मैं एंट्री नहीं कर रहा हूं, तुम लोग कर देना, बहुत सिंपल है। इसके बाद bank loan 13,000 is taken over by C with interest 1000। Bank loan मेरा 13,000 है और इंटरेस्ट 1000 है, कितना हुआ 14,000। तो उसको मैंने रियलाइज अकाउंट में ट्रांसफर किया होगा बाय बैंक लोन। अब सी बोल रहा है कि मैं खुद लूंगा, तो हम क्या करेंगे, रियलाइज अकाउंट डेबिट। अगर हम खुद पे करते तो हमें कैश करना पड़ता 14,000, तो हम एंट्री करते हैं realisation account debit to cash 14,000। अब हम पे नहीं कर रहे हैं, अब सी हमारे बिहाफ पे पे करेगा, तो हम क्या करेंगे, सी को क्रेडिट देंगे 14,000, तो एंट्री हो जाएगी realisation account debit to C's capital account 14,000, ठीक है। अब देखो जर्नल एंट्रीज ऑन Dissolution, मतलब जो हम realisation account करते हैं ना, realisation account जो हम करते हैं उसके पीछे क्या होता है, एक जर्नल एंट्रीज ही होते हैं ना। जर्नल एंट्रीज को मैं अब जर्नल नहीं करता हूँ, मैं डायरेक्टली रियलाइजेशन अकाउंट बनाता हूँ और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाता हूँ और कैश अकाउंट बनाता हूँ। बट उनके पीछे भी जो एंट्री करता हूँ, realisation account debit to stock, realisation account to fixed, realisation account by creditors, realisation account by cash, वो सारा क्या है, जर्नल ही है ना। बट मैं जर्नल नहीं बनाता हूँ, मैं सीधे लेजर अकाउंट बनाता हूँ। बट यहाँ पे हम अभी पहले सीखेंगे जर्नल एंट्री करना, ठीक है। तो इलस्ट्रेशन नंबर 9 को देखो, Journal entries on dissolution, A and B share profit and losses in the ratio of 3:2. They decided to dissolve the firm. Assets and external liabilities have been transferred to realization account. Assets और जो external liabilities है, क्यों, partners loan account internal liability है, उसको हम वहां पे नहीं लेते हैं, partners capital का partners capital में ही जाएगा, ठीक है। Pass the journal entries to give the effect, तुम्हें journal entries देनी है, इनको इफेक्ट क्या होगा, ठीक है। तो मैं रियलाइज अकाउंट को इधर रख रहा हूँ, मैं इधर एंट्री करूंगा, तुम्हें सिर्फ जर्नल एंट्री करनी है, बट मैं उसका इंपैक्ट भी दिखाऊंगा रियलाइज अकाउंट में कैसे आएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कुछ एंट्री करूंगा, ठीक है। और अगर मैं ये चीज मिटा दूंगा, अगर मुझे इसकी जरूरत नहीं है, ठीक है, ये तो तुम्हें पता ही है क्या है, तो मैं इसको भी रब करता हूं ताकि मेरे पास स्पेस ज्यादा मिल जाएगा जर्नल एंट्री के लिए, ठीक है। तो उसका मैं कॉरस्पॉन्डिंग तुम्हें रियलाइजेशन अकाउंट भी दिखाऊंगा क्योंकि प्रैक्टिस हो जाएगी थोड़ी, ठीक है। तो हम जर्नल एंट्री करनी आ जाएगी तो रियलाइजेशन अकाउंट बनाना आ जाएगा, ठीक है। तो अब दोनों चीजें करेंगे। Bank loan of 12,000 is paid off. Bank loan of 12,000 is paid off. पहले जो बैंक लोन होगा तो उसको क्या किया होगा तुमने, सर बैंक लोन का हमारा लाइबिलिटी था, बैंक लोन को हमने रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर किया होता तो हमने बाय बैंक लोन ऑलरेडी किया होगा, वो हमने किया है। बाय बैंक लोन जो था, बाय लोन जो था वो हमने ऑलरेडी किया था, कितना, 12,000, ये हमने किया है। इसकी जर्नल एंट्री नहीं करनी है, तुम्हें जर्नल एंट्री करनी है लोन पे कर दिया। अब जो लोन पे करोगे तो एंट्री क्या करोगे, टू कैश, कैश तो जाएगा, तो डेबिट किसको करोगे, realisation account को, ठीक है, क्योंकि लोन को तो तुमने खत्म किया है, तो एंट्री हो जाएगी realisation account debit to cash कितना, 12,000।
और फिर जब रियलाइजेशन अकाउंट बनोगे, realisation account debit to cash 12,000। तो नेट में रियलाइजेशन पे क्या होगा, लोन 12,000 था, उसमें से कैश चला गया 12,000, ना फायदा हुआ ना नुकसान हुआ, ठीक। बी पार्ट देखो, A was to bear all expenses of realisation, A was to bear all expense of realisation. तो हमने बोला ए को बाई रियलाइजेशन में जितना भी खर्चा होगा तो खुद ही बियर करना, for which he is given a commission of 900। हमने उसको बोला हम तुझे कमीशन 900 देंगे, फिर जितना खर्चा हो जाएगा तुझे हो जाएगा। तो अल्टीमेटली हमारा रियलाइजेशन एक्सपेंस कितना हुआ है 900, वो किसको देंगे हम, ए को। तो हम क्या करेंगे सर, एंट्री हो जाएगी रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट 900, अब इसको कैश नहीं देंगे तो ए की कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करेंगे 900, ठीक है। तो अगर तुम फिर इसका लेजर बनाओगे तो एंट्री हो जाएगी realisation account debit to A's capital account 900, ठीक है। ये कौन से पैसे, रियलाइजेशन एक्सपेंस का कमीशन जो मैंने इसको दे दिया, ठीक है। इसके बाद तीसरा चीज, deferred advertisement expenditure. Deferred advertise expenditure account appear in the books 28,000। तुम्हारे पास बैलेंस शीट में एक आया डेफर्ड एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर 28,000। मैंने अभी तुम्हें बोला चीजों को समझ लो वो क्या है। अगर डेफर्ड एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर है, it means deferred advertisement expenditure का मतलब क्या होता है, डेफर्ड एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता है सर, हमने ना एडवर्टीजमेंट का खर्चा किया था कभी, advertisement expenditure account debit to cash 56,000 suppose. फिर हमें लगा था कि इस एडवर्टीजमेंट का फायदा हमें क्या होगा, इस एडवर्टीजमेंट का फायदा हमें एक साल में नहीं मिलेगा, इस एडवर्टीजमेंट का फायदा हमें 2 साल में मिलेगा। सपोज मैं एग्जांपल ले रहा हूं। तो हमने क्या किया था, पहले साल में 56,000 का आधा 28,000 राइट ऑफ किया था। तो हमने एक एंट्री की थी advertisement expenditure account debit to cash 56,000। फिर जाके खर्चा जो हुआ था एक्सपेंडिचर 56,000 था, बट हमने मैचिंग कंसेप्ट के हिसाब से बोला था इस साल का खर्चा सिर्फ 28,000 है। तो हमने क्या किया था, PNL account debit to advertisement expenditure सिर्फ 28,000 किया था। पीछे कितना बचा एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर जो हमने PNL में नहीं लिया, 28,000। I assume कि इसका फायदा अगले साल होगा तो मैं इसको अगले साल के लिए था। तो this is deferred, इसको बोलते हैं deferred revenue expenditure. Revenue expenditure था बट इसको डेफर करते हैं क्योंकि हमें लगा था फायदा 2 साल में हो जाएगा तो एक्सपेंसेस भी 2 साल में जाएंगे। बट क्या हुआ, अब हमने बिजनेस को ही क्लोज कर दिया, अब इस खर्चे का कोई जरूरत नहीं है, तो इसको हम बोलते हैं फिक्टिशियस एसेट। क्या बोलते हैं, फिक्टिशियस एसेट है। ये कोई एसेट नहीं है जिसका मैं रियलाइज होगा, तो इसको मैं रियलाइज अकाउंट में नहीं लेता हूँ, तो इसको मैं रियलाइज अकाउंट में नहीं लेता हूँ। तो रियलाइज अकाउंट में हम क्या लेते हैं, टोटल एसेट्स लेते हैं बट फिक्टिशियस एसेट को नहीं लेते हैं, और हम सारी लाइबिलिटीज लेते हैं जो एक्सटर्नल होती है, ठीक है। फिक्टिशियस एसेट को तो नहीं थे। और फिक्टिशियस एसेट क्या था हमारा, लॉस है, ये तो लॉस था, इसका कुछ आएगा नहीं, तो ये तो पीएनएल में जाना चाहिए था। अब पीएनएल तो नहीं होगा, तो हम डायरेक्टली क्या करेंगे, इस जो ये एक्सपेंस हुआ है ये लास्ट ईयर के पीएनएल में जाना चाहिए था, पीएनएल से जाता तो पार्टनर के कैपिटल अकाउंट का डेबिट होता है। अभी हम रियलाइज अकाउंट में कुछ रियलाइज होगा नहीं इसका, चाहे तो लेके उधर भी करोगे, बट क्योंकि ये फिक्टिशियस एसेट है, हम fictitious asset is the losses, अगर this is just loss, accumulated losses which are losses which are not be written off, these are to be transferred to partners capital accounts in their profit share ratio। तो इनका प्रॉफिट शेयर रेशियो 3:2 है। तो जो 28,000 का खर्चा है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, इसको मैंने रियलाइज अकाउंट में नहीं लिया होगा अभी तक, तो इसको मैं क्या करूंगा, खत्म करूंगा। तो मैं इन दो पार्टनर्स को डेबिट करूंगा, ठीक है। तो एंट्री हो जाएगी A's capital account debit, B's capital account debit to deferred advertisement expenditure 28,000। तो 28,000 को प्रोपोर्शन में करो, इसको 16.8 के, के मीन्स 1000, इसमें 11.2 के, ठीक है। तो यहाँ पे तुम्हें क्या याद रखना है, हम सारे एसेट्स को ले जाएंगे बट फिक्टिशियस एसेट को नहीं ले जाएंगे, they are as good as accumulated losses, उनको डायरेक्टली रिटर्न। बट अगर तुम्हारा गलती से क्या हुआ, ये भी चला गया, ये भी चला गया, तब भी कोई बात नहीं है। तो होगा क्या, रियलाइज अकाउंट में तुमने किया टू डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, यहाँ पे कोई प्रॉफिट आया नहीं, अल्टीमेटली क्या होगा, 28,000 का लॉस होगा, वो पार्टनर्स में खुद ही एडजस्ट होगा, तब भी कोई गलती नहीं है। अगर तुम्हारा डायरेक्टली उधर भी ट्रांसफर हो जाएगा तब भी ठीक होगा। डी पार्ट देखो, stock worth 1600 was taken over by B at 1200। Stock 16 का था तो 1600 तो तुमने लिया होगा, अब ये बी ने 1200 में लिया है, तो एंट्री क्या करोगे, तुम्हारे बी को डेबिट करोगे। एंट्री क्या हो जाएगी, नॉर्मली तुम्हें 1200 कैश आता तो cash account debit to realise account, अब कैश नहीं आएगा तो B's capital account debit to realise account 1200, ठीक। एंड अनरिकॉर्डेड कंप्यूटर रियलाइज था, तुम्हारे पास कंप्यूटर था जो बुक्स में था ही नहीं, सपोज उसका डेप्रिसिएशन करके जीरो वैल्यू होता या बुक्स में है ही नहीं, 7000 उससे आ गए, तो रियलाइज अकाउंट में कुछ है ही नहीं, 7000 का फायदा हुआ, तो एंट्री क्या करेंगे, cash account debit to realise account 7000, very good. इसके बाद there was an outstanding bill for repairs 2000 which was paid up. तुम्हारे पास 2000 का बिल था, वो तुमने इसमें रियलाइज अकाउंट में ट्रांसफर किया था, अब पे कर दिया, तो एंट्री क्या हो जाएगी, realise account debit to cash 2000। तो सारा गेम रियलाइज अकाउंट और कैश के अराउंड चलता है, ठीक है। कैश से गया तो कैश, पार्टनर ने एज्यूम किया तो पार्टनर, ठीक है। चाहे कैश जा रहा था, कैश नहीं जा रहा, पार्टनर है तो पार्टनर को क्रेडिट करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से कैश आने वाला था, कैश नहीं आ रहा है, पार्टनर ने लिया तो पार्टनर को डेबिट करके। इस तरह से हमने इलस्ट्रेशन नंबर 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 आज कर दिया। बाकी इलस्ट्रेशन नंबर 10 से हम कल करेंगे। तो तुम लोग अभी अनसॉल्व्ड क्वेश्चन पे आ जाओ, और जो क्वेश्चन करेगा वो बच्चा मुझे होमवर्क सेंड करेगा व्हाट्सएप पे। इलस्ट्रेशन नंबर 1 तुमने कर दिया था, इलस्ट्रेशन नंबर 2 और इलस्ट्रेशन नंबर 3 ये तुम लोग करोगे, ठीक है। अगर नहीं हो पाया तो मुझे Whatsapp पे बोल देना हमसे ये इलस्ट्रेशन नहीं होगी। तो जब हम सारी ये इलस्ट्रेशन ऐसे करेंगे, practical problem number 2 और 3 पेज नंबर 6.59 पे तुम घर में कर लेना, नहीं होगा तो मैं करा दूँ, ठीक है, तुम वो कर देना। कल हम थोड़ा और इलस्ट्रेशन को आगे करेंगे, फिर जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम होगा हम उनको भी सॉल्व करेंगे, घबराने की बात नहीं है। बट अभी मैं चाहता हूँ तुम खुद से करो और तुम इन कंसेप्ट को वहाँ पे इंप्लीमेंट करो। अगर नहीं हो पाएगा मुझे मैसेज करना, हमें ये समझ नहीं आया तो मैं खुद कराऊंगा। बट अभी हम इलस्ट्रेशन को लेके चलेंगे, फिर हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स पे आ जाएंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, कल वाले लेक्चर में और टॉपिक्स को लेके आगे बढ़ेंगे, ठीक है। बाय।